Hello dear student, welcome to our channel JEE ADDA। आज मैं इस सेशन में JEE MAINS-2020 के जनवरी अटेम्प्ट का नाइन्थ जनवरी का SHIFT-1 का एक क्वेश्चन सेलेक्ट किया हूँ और ये क्वेश्चन CONIC SECTION का है, है ना। तो देखो अभी जो मैं टू और थ्री डेज से कंटिन्यूसली JEE MAINS-2020 के एक एक प्रॉब्लम या दो दो प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूँ, है ना। इस चीज़ का मेरा मकसद ये है कि मैं उन स्टूडेंट को फील करवाना चाहता हूँ कि देखो जेई FORMULA BASED question पूछता है और हर पेपर में at least eight to ten question formula based होता है जिसको आप आसानी से कर सकते हो। तो वो स्टूडेंट जिनको डर लगता है कि पता नहीं क्या होगा, तो वो एटलीस्ट अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेंगे तो उनको एटलीस्ट मोटिवेशन मिलेगा, उनको कॉन्फिडेंस आएगा, वो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो देखो इस क्वेश्चन में क्या है, यहाँ लिखा हुआ क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है if E one and E two are the eccentricity of ellipse. देखो ये एक इलिप्स का इक्वेशन दे रखा है एंड हाइपरबोला, यहाँ पे एक हाइपरबोला का इक्वेशन दे रखा है, ठीक है, और उस इसेंट्रिसिटी को ई वन ई टू माना है। अब बोला E one is E two is a point on the ellipse. अब देखो फिर से एक इलिप्स पे इक्वेशन दिया और बोला कि ई वन ई टू इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो के की वैल्यू क्या होगा। देखो आप कितना आसान सा प्रॉब्लम दिया है। अगर सपोज यहाँ पे जो इलिप्स का इक्वेशन है वो है x square plus eighteen plus y square by four equals to one, तो अगर आपको याद होगा तो इलिप्स का जो इसेंट्रिसिटी होता है उसका डायरेक्ट फॉर्मूला आपको पता है one minus b square by a square, ठीक है। या फिर अगर नहीं पता है तो I hope ये रिलेशन तो ज़रूर पता होगा, b square equals to a square into one minus e square, यहीं से ये आया है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं थी। नाउ अब देखो अगर इसमें बात करें तो इसेंट्रिसिटी ई वन दिया है तो इसको आप लिख सकते हो वन माइनस बी स्क्वायर की जगह कितना है फोर और ए स्क्वायर की जगह कितना है एटीन। तो देखो ये सिंपल सा इक्वेशन मुझे दिख रहा है, ये कितना हो गया one minus two by nine, that means ये हो गया रूट सेवन बाई थ्री, सही है। ये अपना आ गया इसेंट्रिसिटी ई वन। नाउ अगर मैं दूसरा हाइपरबोला की बात करूँ तो एक हाइपरबोला भी दिया हुआ है जो है x square by nine minus y square by four equals to one. अगर आपको याद होगा तो हाइपरबोला का इसेंट्रिसिटी जो होता है वो होता है one plus b square by a square, या अगर ये याद नहीं है तो एटलीस्ट ये तो याद होगा b square equals to a square into e square minus one. कुछ नहीं किया हूँ, यहाँ से देखो b square by a square, one को इधर ले प्लस हो जाएगा तो ई की वैल्यू आ जाएगी। फिर देखो यहाँ पे यहाँ आ जाएगा ई की ई टू, इसका नाम दे दिया ई टू और यहाँ वैल्यू रखोगे तो ये आ जाएगा one plus four by nine. तो देखो ये अगर आपको दिख रहा है तो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ रूट थर्टीन बाई थ्री, ठीक है, यानी ई वन ई टू अपना बन गया। नाउ उसने बोला कि ये E one E two that means क्या, root seven by E and root thirteen by three, sorry root seven by यहाँ पे है three, root seven by three है तो यहाँ मैंने थ्री लिया और यहाँ भी थ्री। ये जो पॉइंट है ये कहाँ लाई कर रहा है, तो ये लाई कर रहा है इस पे fifteen x square plus three y square equals to k.
अब आप सेटिस्फाई करवा दो तो सेटिस्फाई करवाओगे तो आ गया फिफ्टीन इंटू देखो एक्स स्क्वायर करेंगे seven by nine plus three into y square करेंगे thirteen by nine equal to कितना के। अब आप देखो fifteen into seven I think one zero five by nine और थर्टीन इंटू थ्री ये होता है thirty nine by nine equal to k. यहाँ आप देख सकते हो के की वैल्यू आ जाएगी कितना नाइन फाइव फोर्टीन और ये वन फोर्टीन डिवाइडेड बाई नाइन, यानी ये आंसर आ गया अपना सिक्सटीन। तो देखो ऑप्शन ए में अपने को दिख रहा है कौन सा सिक्सटीन। अब बताओ ये कितना आसान सा प्रॉब्लम JEE MAINS-2020 में आया हुआ है। तो मैं हर स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ कि आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। जैसे बहुत लोग पढ़ाई कर करके थक गए हैं तो आप ये सोचो कि इतने आसान क्वेश्चन आते हैं तो अपन ईजिली वे में जेई निकाल सकते हैं, फोड़ सकते हैं। चलो बेस्ट ऑफ लक।